हैं जेस्टी व्यपार करने का बिजनेस करने का एक संपूर्ण नया जो है तरीका है इट इस न्यू वे और डूइंग बिजनेस और मैं चाहूंगा कि आप लोग इस चीज़ पे सोचे एस बिजनेस ओनर्स जो लोग बिजनेस चलाते हैं यह बहुत जरूरी है कि आप इस इसके तौर तरीकों को खुद समझें और सिर्फ अपने चार्टर अकाउंटेंट या अपने टैक्स कंसल्टेंट पे ही रिलाए ना करें यह इस चीज में आपकी बलाई है यह इस चीज पे आपको फाइदा होगा तो इसको सीखना जो है बहुत जरूरी है इसके बाद हम ब करेंगे कि आपको क्या क्या चीजा करनी होगी जिससे आप अपने बिजनेस को जीएस्टी की तरफ जो है आगे पड़ेगा लेकिन शुरूर करने से पहले में यह जरूर करूंगा कि जीएस्टी एक टेक्नालोजी बेस्ट लॉए है आज काफी समय तक सुबह से हम सब की यह पाचीत हो रही है अभी हमारा एक पैनल था क्लाउट कंप्यूटिंग वह भी टेक्नालोजी के बेसिस पे जो है चलता है लेकिन जीएस्टी एक कंप्लाइंस का ऐसा कानून है जो फुली टेक्नालोजी बेस्ट है तो दोस्तों आप में से वो जो आज अभी भी यह समझ और यह सोच में डूबे हुए है कि कागर्स के पन्ने से व्यापार चलेगा जो कि आज के आज का रिवास है कि हम अपनी रिटर्न फाइल करेंगे 40 फॉर्म बरके आज अगर हम देश में देखे करीबं 29 राजियों में वैट वीएटी के लिए कुल मिला के 347 फॉर्म है अलग है आगे चलके यह फॉर्म नहीं रहे है कि और यह कानून जो है complete ली टेक्नालोजीडियू टिवियों गोन है तो इस कानून को अपनाने के लिए और अपने बिज्निस में लाने के लिए ये बहुत जरूरी है कि आपने से सब जो है टेक्नालोजी को अपनाएं GSTN के बारे में समझे और ये समझे कि ये कानून जो है technology कैसे use करता है आपके business को comply करने के लिए तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों सबसे पहले कि GST क्या है और क्यों लाखों होना है क्यों इस कानून को लेके सरकार आई है और मेरे साथ stage पे खड़े है मेरे सहय कर्मी श्री तरुन कुमार जो पंजाब राचे के जो है टैली के अग्जेक्शन है वो भी मेरे को support करेंगे इस presentation में और आपको जो है बहुत सारी चीजों के बार में और विस्टिक में जो है जानकारी देगे तो शुरू करते हैं सबसे पहली बार की goods and services tax क्या है यह एक single unified tax system यह पूरे country में single tax है it is a one tax one nation जिसके तरफ हम जो है बढ़ते चले जा रहें दूसरी बार बहुत important चीज़ आज हमारी पूरी इंडारेक्ट टैक्सेशन जो है वो टैक्सेशन एड्सोर्स है GST जो है is a destination tax जहाँ पे वस्तु या service consume होगा टैक्स वहाँ पे लागो होगी नाकि origin में होगी तीसरी चीज़ यह हर supply पे जो है लागो होगी यह चीज़ समझना बहुत जरूरी है दोस्तो supply यह शक्त supply GST के रेजीम में कोई manufacturer नहीं है कोई trader नहीं है कोई service provider नहीं है हम सब supplier है आप किसी को supply करते हो वो आपका customer है आपका customer किसी और को supply करता है वो भी एक supplier है कोई manufacturer कोई trader कोई service provider जो है नहीं है चौथा बहुत important point जो है वो यह कि सिर्फ value जो add किया जा रहा है चेन में सिर्फ उसी पे tax होगा tax on tax जो आज का policy है वो नहीं होगा हम VAT पे करते हैं excise paid product पे जो वो product जब trade में जाता है या चैनल में जाता है या विक्री के तहरे customer तक पहुंचाता है तो उस product पे VAT लगता है which is actually अगर आप देखे तो वो tax on tax है आगे चलके there will only be a single point taxation और वो tax पूरे chain पे value addition पे जो है लागो होता रहेगा and last but not the least जितने भी आज के तारीम में indirect taxes है उसके बारे में हम आगे भी बात करेंगे वो सारे taxes नहीं रहेंगे और उनके जगे पे सिर्फ एक ही tax होगा which is GST आगे बढ़ते हैं आज का मौझूदा tax structure क्या है अगर हम देखे मौझूदा tax structure दो भागो में जो है इसको हम divide कर सकते हैं एक तरफ जो tax central government जो है लागो करती है उसमें सबसे बड़ा tax है इसके आगे CST जो इंटर स्टेट के लिए लागो होती है जिस पर आज हमको input tax credit नहीं मिलता है उसके आगे purchase tax अलग तरीके के government जो है अलग अलग तरीके के जो है टैक्स लोकल टैक्स जो है रहो करती है कुछ states है हमारे जाबे ऑप्राइब लगता है लगता है कुछ स्टेट से जाबे नहीं लगता है और अगर आप central government टैक्से देखे तो counter वेलिग ड्यूटी है special additional duty है service tax है एक साइस है यह बड़े बने टैक्स जो है यह सारे जो है सेंट्रल कव्मेट के घजाने में जाते हैं अगर चलके GST में तीन तरीके के टैक्से सब्सक्राइब एक होगा cgst जो कि सेंट्रल जी एसटी कहलाएगा cgst में जो भी टैक्स कोई भी बेविट करेगा वो टैक्स जो है डाइक्टी सेंट्रल गप्रमेंट के ट्रिशरी में जाएगा दूसरा है sgst जिसको स्ट्रेट सटेटा सब्सक्राइब करें आ संतुumes जा रहा है कि अजयेदा कि गास्ता हैं कि पंज craft जहां है यह ताउ कमोड़का इस को Twin Time कि अचे एक झाद बहुंतन केनता जायेख को कि अड़ाइब कंतेथ इसे का हुगा इंटिट हैं लेकिन इसकी खासियत क्या है खासियत यह है कि आज तक हम इंटर स्टेट सप्लाइब करते आये हैं CSD का रेट जो है कम सरकार ने इसलिए रखा है ताकि वो इंपूट टैक्स क्रेडिटेबल ना हो और आज गयपारी CSD को जो है अपने खर्चे में लेके चलता है अपने कॉस्ट स्ट्रक्चर में जो है लेके CSD आगे बढ़ता है लेकिन आगे चलके सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है IGST और CGST प्लस SGST सेम होगा सेम रेट में होगा इसका असर आप में क्या है दो तरीके के असर होगे एक यह कि आप as a manufacturer as a supplier as a trader आप भारत के किसी भी कोने में निश्चिंत होके जो है व्यापार कर सकते हैं आज अगर आप देखे तो हर स्टेट में वैट अलग है की नहीं कि येस आगे चलके हर स्टेट में CGST और SGST लागो होगा और आप इंटरस्टेट सप्लाइज करेंगे IGST जो की इन्पूट टैक्स क्रेडिटेबल है तो आपके चेन में इंटरस्टेट सप्लाइज में जो भी आगे का वैल्यों एडिशन होगा उसका क्रेडिट आपका बिजनेस जो है अवेल कर सकता है आपका बिजनेस और ज्यादा जो है कॉम्पेटिटिटिग हो जाएगा इसके आगे हमचे चलते हैं कि सीटी में कौंसे टैक्सेस इंट्रूड हो जाएगी और आइजिस ती में बूस्किल है इसको समझना सिदी इस्ट में मतलब मिसाल के तौर अगर देखी जाए तो ऑब्यस है कि जो सेट्रल गवर्मिंट टैक्सेश वो सारी जो है सी-जी-ई-पने जो है सबस्जिम हो जाएगई और जो इंटरस्टेट वाले जो ट्रांसेशन्स की लिए टैक्सेश सेश्छ इस्ट बिंक देगेस कि कि कब लागव होगा सघस्ट कब लागव होगा और आई जसी कब लागव हो तो एक बड़े ही सिंपल से टायग्राम से हमने कोशिक करा है आपको इस चीज को सम्याने के लिए कि मिजाल के तोर अगर आप पंजाब के बिसनेसेन मैं पंजाब में आपका फैक्TORी इंड़ा के आपका आपका वेयराउंज थे पंजाब में आपका इंपोर्ट्क का जो है कारोबार है जो भी है तो प्लेस ऑफ सब्लाइब दोस्तों बहुत एहमियत रखती है कि प्लेस ऑफ सब्लाइब एंड प्लेस ऑफ सेल कि सी जी एस्टी के रेजीम में आगे चलके आप देखेंगे कि प्लेस ऑफ सब्लाइब बहुत-बहुत होने वाला है क्योंकि अगर आपका प्लेस ऑफ सप्लाइग बॉस्ट अप्लेस को अप्लेस आपा यह हूं मैं अखस अपट्ट कि इचे तब ट्रॉण कि अग्राफिक नहीं है कि अग्राफिक नहीं कि तो सीजेस्टी और इसजेस्टी की बात कर रहे थे हम लोग तो सीजेस्टी और और एसजेस्टी जो है यह लागू होता है इंट्रा स्टेट सप्लाइस में इसका अर्थ क्या हुआ कि अगर आप पंजाब में है और आपकी सप्लाई पंजाब है प्लेस ऑफ सप्लाई एंड प्लेस ऑफ सेल अगर पंजाब है तो सीजेस्टी और एसजेस्टी लागू होगा और अगर प्लेस ऑफ सप्व्लाई पंजाम है और अगर आपका प्लेस ऑफ सेल डिली है पंजाब का बहुत माल जो है काभी जारा काणवार डिली के साथ होता है तो तब जो है I.G.S.T. लागो हुआ तो अगर हम बहुत ही simple तरीके से इसको समझने की कोशिश करें इंट्रा स्टेट सप्लाइस जो है उस पे CGST, SGST लागू होगा और इंट्रा स्टेट सप्लाइस में जो है अंतर राज्जिय सप्लाइस में लागू होगा आपका IGST तो इतने टाइम में हमने क्या क्या सीखा कि एक ये technology-based law है technology को अपनाना बहुत important है हमारे business के लिए आगे चलके unified law है जितने central और state level taxes थे और levies थे और CES थे वो सारे गिल के अभी तीन तरीके के जो है taxes लागू होगे हमारे पर एक CGST एक SGST और एक IPST तो इसके बाद हम चलते हैं कुछ GST के concepts concepts मतलब सबसे पहले शुरू करें के हम registration से registration का क्या मतलब हो registration का मतलब हुआ कि आज आपका वैपार जो है समझेए आप वैट में जो है रिजिस्टरड है department के पास commercial test department के पास आपका email ID है आपका phone number है आपका place of address है आपके funds जो है उसका जो है data department के पास है तो यह आगे चलके जो है VAT से आप migrate करेंगे आपका business migrate करेगा सब्सक्राइब करेंगे इसके बाद हम बात करेंगे दो बहुत इंपोर्टन चीज़ के बारे में एक है हमारे वैपार के लिए हमारे देश के लिए हमारे business behavior के लिए तौर तरीकों के लिए यह एक नया concept है और इसको स्कुरिय के जो आपके दिवांद में नहीं होगो यह का नहीं होगा तो अगर आपकी निगाहे जो है स genome 흡िए और इलवाइक करेंग сама हिसिक इन्वाइस मैचिंग करना भौथ मुश्किल काम है आपके लिए पहली बार invoice time पे generate होगी जीए, दूसरी बार invoice completely generate होगी जीए, तीसरी बार invoice correctly generate होगी जीए और हम आगे चलके देखेंगे कि invoice matching होगा कैसे, जो कि हमारे पूरे presentation का सबसे हैंनम slide है कि invoice matching का process और return का process GST में कैसे किस तरीके से जो है define किया गया है ताकि वेपारी जो है technology का use करें और अपनी invoice match कराएं क्योंकि क्योंकि दोस्तों जो invoice match नहीं होगा, बड़ा सीदा सरल हिसावे GST न, उस invoice के लिए आपको input tax का credit नहीं मिलेगा अगर हम ये मान के चलें कि GST का rate ज्यादातर commodities के लिए 18% है इस 18% input credit को ना मिलने का जो impact हुआ आपके business में बहुत भारी बड़ेगा, अगर आपका कारोबार नमभा है, अगर आपका कारोबार ऐसा है कि जिसमें बहुत सारे transactions है, अगर आप technology को adopt नहीं करोगे, तो ये 18% का जो credit आपको नहीं मिलेगा, ये आपके business में बहुत भारी या आपके बैठे, शायद सभी लोग जो है, input tax credit, अभेल खाइदर, और as VAT, और whatever, even for the case of service tax, लेकिन दोस्तों दियार रखिए, एक बहुत important चीज़, सर ये tax जो है, ये कानून जो है ना, ये पूरे chain पे लागू होती है, ये आपके supplier पे लागू है, आपे लागू है, आप उससे मज़दार बात ये है, कि अगर आपका supplier complaint नहीं है, तो आपको input tax credit नहीं मिलेगा, अगर आप complaint नहीं है, आपके customer को input tax credit नहीं मिलेगा, तो पूरे chain को complaint होना बहुत important है, ताकि chain input tax credit को utilize कर सके, और ये credit bank का credit नहीं है सर, ये ऐसा नहीं कि सरकार आपको refer देगी, ये ऐसा नहीं है कि आप जाके department के सामने जाके एक अरजी देंगे कि जी मेरे पैसे का वे है, ये provisional credit है, ये एक electronic ledger में रहेगा, और आपके next payable tax से जो है deduct होता रहेगा, तो ये business continuity के लिए बहुत important है, और आपके suppliers और customers के लिए बहुत important है कि आप compliant हो, और आपके compliance और input tax credit के लिए और भी important है कि आपका supplier जो है compliance हो, तो थोड़ी सी बाते हम करेंगे ये सारे topics पे, सबसे पहले हम चालू करेंगे registration पे, सरकार का ये मानना है कि अगर आपका business, अगर आपका business समझेगे कि नौर्थी स्टेट में है और चपिस नवेंबर के बाद एक notification नया भी आया है कि तीन औ स्टेट इसमें एड हो गए है हिमाचल, उतराचल और जेन की, तो अगर आपका business 10 लाग के उपर का है aggregate business, मतलब आपके form 20 हो सकते हैं लेकिन अगर 200 का जो है turnover 10 लाग के उपर है, तो आपको GSTIN में compulsory register करना पढ़ेगा, बाकी राज्यों में ये value जो है 20 लाग है, अगर आप आपका aggregate turnover 50 लाग से उपर है, तो सरकार आपको बोल रहे हैं कि आप as a regular dealer जो है, खुद को register करें, not as a composite dealer होगे, रेजिस्ट्रेशन का process क्या है, रेजिस्ट्रेशन का process ये है कि हर स्टेट में रेजिस्ट्रेशन का एक notification आएगा, अगवारों में आएगा, आपकी email ID में वो अपने tax consultant या अपने chartered accountant से जो है, अपना सारा tax का कारुवार जो है, आज के तारिक में उनका चल रहा है, तो उस्तों ध्यान रखिए कि department आप से email के जरीए जो है communicate करेगी, और ये बोलना बहुत आसान है, लेकिन हकीकत में ये बात होती नहीं है, लोग अपना email access नहीं क के ताकि आप time पे जो है, return अपना file करें, क्योंकि time पे return finally करेंगे, उसका भी एक implication है आपके business पे, दूसरी बात की जो भी आपके अलग-अलग, अगर समझ लिए कि business अलग-अलग है, आप for example, आपकी manufacturing भी है, आपकी trading भी है, या आप दो अलग-अलग तरीके की business करते हो, कही पे आप कपड़े का business करते हो, इनको सरकार consider करेंगी as business vertical, और हर business vertical का जो है, एक अलग registration आपको करना पड़ेगा, अगर आपके पांच मुर्कों में, पांच फ्रांक्तों में, अलग-अलग offices है, उनकी registration अलग हो भी उस state में, और अगर आपका business का turnover, जो वादे लिमिट समने दिखायते 10 और 20 लाप वाले, उसके लीचे अगर हो, तो registration आपके लिए जो है, optional होगा, सरकार आपको यह आपके पगड़ेगी नहीं कि आप जो है, जबरदस्ती जो है, जाके registration करें, अब एक बहुत important चीज़ कि यह GSTi number actually है क्या, और यह समझना भी बहुत important है, कि दोस्तो जो GSTi number जो है, इसमें 13 digit है, जिसमें बीच के 8 digit अगर आप देखे, वो आपके PAN number से जुड़ा हुआ है, वो आपके PAN number से जुड़ा हुआ है, जो last 3 digits है, वो GSTi के system generated digits होंगे, और जो पहले 2 code है, वो पंजाब का code है, तो आपका PAN number updated होना चाहिए, ताकि आपका GSTi number जो है, automatically updated हो जाए, पिछले सार, सारे departments, जितने भी commercialized departments है, सभी commissioners को बोला गया था, कि PAN number जो है, रिवालिडेट करवा है, I am sure कि मैं confidently कह सकता हूँ कि आप में से बहुत लोग होने जो है, अपना शाहिद PAN number भी जो है, दुवारा department से जो है, department के साथ मिलके जो है, अपने validation करवाया, छोटे वेपारी तो बहुत पैमाने में जो है, validation करवाया, इस validation का एक ही मकसद था, कि जब PAN number और GSTN number एक unique code होगा, business का, इसी पे जो है, returns आपकी calculate की जाएगी, तो PAN number का update है, हमाले लिए बहुत important है, ये enrollment schedule है, आज ही मैं आते राते जो एक बार्मक पढ़ रहा कि ये dates जो है, जैसे पंजाब का date, मेरे ख्यार से last के दो जो हकते ते December के, उसमें जो है, registration चालू हुई थी, और registration का क्या मतलब है, कि आपको information आएगा, department से की, आईए और जो है username और अपना password दीजे, और लेने के बाद, gstn.gov.in जो website है, उसमें जाके थोड़ा सा login करके दे जो है, business के details सही है कि ये काम आज भी जारी है, बहुत ऐसे states है, जहाँ पे response वेपारियों से, businesses से कुछ ज्यादा जो है encouraging नहीं रहा है, ज्यादा पैमाने में लोग नहीं आया इसको करते हुए, तो आज ही मैं बढ़ रहा था है कि काफी ऐसे state governments है, जिनका ये decision हुआ है कि व और बढ़ी, लेकिन बहुत important है दोस्तों कि आप अपने चार्ट करें, आप अपने tax practitioner को कंसर्ट करें और जरूर जिस्ट आइक नंबर जो है, आप apply करें और उसको email के जरीए आप check करें, थोड़ा सा time हम spend करेंगे, इस topic पर, थोड़ा सब है, topic इसलिए है, क्योंकि मैं बार आपका सारा, आपका तो क्या पूरे भारत द्वर्श का indirect tax का data जो है, वही जिस्ट आप में जो है, यह तो बहुत बड़ा security रिस्क हो सकता है, तो जरकार का यह मानना है कि हम as government of India, वैपारियों को, businesses को, entrepreneurs को, companies को encourage नहीं करना चाहतें कि वो डायरेक्टरी आके GSTN से interact करें, तो सरकार ने क्या सुझा की, business और GSTN के बीच में एक layer जो है, उन्होंने create करा, एक service entity उन्होंने create करा, जिसको कहा जाता है, GST सुमिदा provider, short में GSP, तो GSP का क्या रहा है, अगर आप आप आज GSTN के पोटत में जाएगे, चौतिस कंपनिया, साड़े चार्सों कंपनी में जो है, उनको qualify किया किया है, as GSP, तो GSP का सबसे हैं काम क्या रहेगा, GSP का काम यह रहेगा कि आपका जो tax का data है, वो GSTN तक पहुचाना, आपका return आप तक पहुचाना, आपके पैसे GSTN तक पहुचाना, और आपका जो return file होगा, उसका चलान जो है, आप तक पहुचाना, यह GSP का काम हुआ लेकिन यह काम बहुत भारी वर्कम है क्यों क्योंकि अगर आप ट्रांजेक्शन वॉल्यूम देखे और अगर आप फैनेंशियल एक्यूरिसी के पॉइंटा वुव से देखे तो यह जीएसपी का काम बड़ा सेजटिक काम है सर आगे चलके आप में से सब लोग जो है कोई ना कोई जीएसपी को आप लोग को सिलेक्ट करना पड़ेगा है चूज करना पड़ेगा तो जीएसपी को जो है ध्यान से चुनिए कौन सा लेकिन यह मॉडल है इस तरीके से जो है जीएसटी काम करेगा हमारे कंट्री में एकुछ कर दूंख का तो आपका जाना माना सौट्वेर जो आपका हरर करता है में इंडिया प्रोड़क्ट देश के भारत के व्यापारियों के लिए बनाया हुआ अगे चलते हैं और समझते हैं कि टाइप आफ रिटरंस तो टाइप आफ रिटरंस में यह थोड़ा टेक्निकल कामला है तो हमारे जो एक्सपर्ड है यहां पारोगर्ण जी तर्ल़ी शमझेंगे की टाइप रिटरंस कौन कॉँअ से है रिगुलेट ढिलर के लिए तैज्म करेंगे उसके इक्या एग्लिकेशन्स और आण सी तारीखें जो है बहुत इंप्रेट है वह हम संद्रिंगे तारुतं दोग पर्टे है तो यहां पर हमें जिहां देना पड़ेगा कि इंट कि स्क्रिता रखी हमारे पस है तो फॉर्द के वह बता दें तो अब जा पर दें या तो मंत्ली इटण बरते हैं या हम पौटली इस ताल में अगर मंत्ली है तो बारावाज और वह पौटली है प्रस एक एन्ट आपार यह बढ़ने वाला को आपको दिखाना जाता हूं तो सबसे पहली है इसको बड़े ध्यांसा समझना कि आप हमने इंडिये साथ पादजीत करनी है तो जीस्ट आप अब सब्सक्राइब में लैंग्विज चेंज है परिवाजा चेंज होगी बिल्कुल तो कोई सेल नहीं है क्या है अब सब्सक्राइब है और सब्सक्राइब कर दो कब जानी है अब हमाल लीजे पहली एप्राइज को के लॉव आ जाता है तो सब्सक्यूट बंद्स निइस की में में की 10 तारिकों हमें अपनी यह पुरी सेल चड़ाता सब आप सब आप्सक्राइब चड़ानी है इसको हम क्या बोलेगे द्स्ट्र वन एक तो पहली दने दस त यह कैसे देरा है आपके अच्छी तरह जाओंगा पर भी बता रहता हम यह आटो पॉपुलेटर होगी ठीक है यह आटो सिस्टम मना के देगा और इस सिस्टम कर बना के देगा 11 तारिक को क्यूंकि 10 तारिक आपके नाम पर किसी ने सेल चड़ा दिया और 11 तारिक और 11 तारि यह आगे चलते हैं अब तूए आगी मेरे पास मुझे क्या करना है इन्वायस मैचिंग वह बहुत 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 इंवाटन कॉंसर्ट्ट है उसके बिना काम चलने वाला नहीं है क्योंकि मेरा IDC पूरा का पूरा इन्वायस मैचिंग इपेंटेंट है तो आप इस इस वार आपट इस वार इंवर सप्लाइग ठीक है अगे बिलते हैं वन ने कहां तर मैंने ए बोला दा ना जो आटो अपुलेटर होगा यह सिस्तम बना के देगा हूंका अपने आपी तो इक प्राइब किसको नहीं सब्लायर को क्यों क्या हो कभी ज़्वाइब निश्य प्राइब हो सकती है यह जो एक आपका इसी इसी पेटिबंट करता है तो ने बनके आजएगी आपकी सोला तारीक को इसके आगे चलते हैं कि बहुत इंपोर्टन जीएस के आज रही है तो वैट पेसर इसकी रिस्पोंसिबिल्टी थी जीएस्ट वाइट पाइल करने की ओनर स्टी अब यहां पर डिपार्ट्मेंट कहरा है डिपार्ट्मेंट बिनी जीएस्ट निकारा है सब कोई जक्कर नहीं है आप अपने सेल इसको बहुत दहां से समझनी वाली बात है कौन बनाके दे रहा है तो अपलोड करने से पहले हमें हर चीज को चेक करना है क्योंकि जब यह रिटन बन गई और आपने का कि नहीं यह तो मेरा रहा गया हो रहा गया तो इस्टों आप पूरा ध्यान से समझेंगे यह जी सारी क आपको बनाके देगा ठीक है अगर आपने काना कि इमेल आड़ी बहुत इंपॉर्टन सब्सक्राइब करते हैं अगर मेल कंप्रिगर नहीं है तो मेल कंप्रिगर कर लीजे कि इपार्टमेंट आप से इसी तरह से पास करने वाला है तो किम्पूर बाबाबा ही है जो हमारा अधार करेंगे इसमें तो यह बनके आई अटमेटिक एक अपाइगी जब मैंने रिटन बनाई नहीं यह गलत बनाई यह नोटीस आज़ेगा मैं इसम्पूर्टन है यह अगर अफ्रम परस्कों आजा था तो दोज़रा थारा दिसंबर में मुझे पाइल करने होगी तो कित सर्थ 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 इसमें रिटन नहीं है अभी अब इसमें आप अपर दिसंबर अगर वाटल यह आप अब यह था तर्थ सरश तीन महिने की होगी है च्ट्रीस और एक आज़ेटर अरटिस तो इसमें बार इंट्रेंवार्टन कितना पड़िया था डशुर्टा अब इसे पाद लिए तो यह आज करने ही पड़ेगी इंट्रेक्शन देखें देखें लें इसे इंट्रेक्शन करने लिए और आप सब को अब होता है इंट्रेक्शन के लिए इसे बाद व्रख करने हैं आपकी मेल आईगी में आपके जवाद है रहा है तो एक इग्जांपल जो पूरा टेक्णोलोजी जो भी सुंखाने कोशी की किस तरह देवा तो मैंने की इग्जांपल बना रखा है इस इग्जांपल को समझना बहुत जरूरी है कि पूरा अपरा ज्यान आ जाएगा में टेक सब्सक्राइब्सक्राइब है कोई सबूसरेजर का है सब्सक्राइब सब्सक्राइब हो आप शे नंबर का एक लाग की लिमिट है और 20 मैंने इस पर GST लगा हुआ है ठीक है वैसे आपको रेट पता सर GST के क्या रेट है किसी को नहीं पता तर मैं पता है वैसे तो मैंने 20% लिया है आपे 20% है नहीं कैलकुलेशन के लिया मैंने असानी वजाती है क्या थो प्रसंट मैंने 10% में कमा ऐसं बता है 5 % 15 एप्रसेंट 12 एटीन परसंट अब 28 परसंट यह चार यह रेट है जोले, ठीक है ताहे? एक लाफिक्स काम नहीं कर रहे हैं इसमें वही अपना लेप्टोप बैदा है इसमें लेप्तोप चेंज रहना क्योंकि यह समझना बहुत जुरूरी है और यह ग्राफिक्स चल लिए इसमें नहीं आधा है प्रफर कि देखने यह करेक्टियों के हैं आधा यह सारे इंवाइस कर देंडा तो यह चार इंवाइस नतना स्टील ले बेजे हैं हमको ठीक है तो मेरे सारे इंवाइस कर दिया टूर्फर्ट लिए इंवाइस कर दिया तो यह कहा आगया मेरे और इंवाइस कर दिये तो यह वोटा-वटा अप्राइब के विजिस किया है थी कि अब आगे तो अब क्या तरी किया है तो में दस को क्या करना है हमने इस तरी किया क्या पॉंट रिटल जाओ आप्ट वाइड को पर नंबर किया था इसका इस पर पिए अप्लोड करनी है तो रटना सिम्नेवी कर दी किया मैंने खेए अपर नदर आथा सब्सक्रान पोटल है जहां पे आपको अप्लोड कर रही है थुरू जीस्पी ठीक है यह 10 तरी को अप्लोड हो एक ठीक है अब 11 को क्या होना है तो सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब को अब बढ़ी आप देखने हैं तो यहां पर क्यों मैची इस पर अब आपको अब देखने हैं पर दिफरेंस है आप मैची करतें तो पहला इंवाच पर यह नहीं को चार इंवाच बजेथे तर मेरे और ऑस तो मैं आपको नहीं करूंगा सब्सक्राइब कर दूगा अब बहुत जबस चीज लिखे विए था यहां पर फढ़के प्रविटिनल लाइटी सी इसको कमें नहीं प्रविटनल लाइटी सी क्यों लिखा है वागे बताता हूं प्रविटनल लाइटी सी मिल गया है वहां ने बनेगी ऑटोमेट इस सिस्टम बनागी दे रहा है तो वहां ने कहां दे लाइगी मेरे सप्लायर को कि मैंने उसके नाम पर बिल जड़ा दिया है तो देखे कि अच्छा जलती से रागया मेरे साब तो उन्होंने भी एड़ कर ल मेरेट हों अगूं अब को मैंने करने मझे आप इस सी साइपल को मुझे अप पडर्वितनल ना अर् कल देखे अच्छ्ण को तो दोस्तों हमारे पास काफी सरा इंफर्मेशन अभी भी बाकी है लेकिन अफसूपस की बात यह कि आयोजोगा पका जो कहना है वो यह की वह एक और पैने जो है तयार में दिये एक दूसरा डिसकेशन लेने के लिए तो शायद हमको जो है संशेप में इस सेशन को जो है खतम करना पड़ेगा यह बात जरूर है कि अगर दर्शक चाहे तो हम शायद जो है और थोड़ा जांकारी हम दे पाए लेकिन वह मैं आप लोगों में छोड़ता है जी कंटिन्यू कर ठीक है उसके बाद लग्ष फिर लेक्स टेशन शुक्रिया थैंक यूवेरी मच बहुत आवारी आपके आपके पीछे जो है अगर वो कंप्लाइंट दी है तो आप दी कंप्लाइंट दी हो आपका टैक्स जो है वो प्रोविशनल कर रह जाएगा वह आप एलिजिबल नहीं तो सबसे पहले जो है अगर आप ग्राफिक में देखे तो सदर्फ जो है वह सरकार को टाक्स जो है करकर जो है पहले जबहां करेंगी उसके बाद जो है वाहर को इन्पूट ग्रेडिट भी नेगा तो यह खें जो है यह हमको बहुत अच्छे से समझ ना है तो अगर हम आग अब्ये लेगा जब सब्ले क्रेंट मे मैं जमा करते है, लेकिस में खास बात हिए है कि क्की», कुष्यरियर या कस्तुमर को तभी मले , और है जब सद्धोर आपको आपको सप्लायर जो है जब आपका सब्लायर ओये कंप्लाइट है आगे बढ़ते हैं यह चोटा सा स्लाइड है लेकिन यह थोड़ा सा इंफॉर्मेटिव स्लाइड है वो इसलिए क्योंकि इसमें हम थोड़ा सा आपको ट्रीप्मेंट बताइए कि कोई दूसरा टैक्स उसका ट्रीप्मेंट क्या होगा उसके नियद कौन से है उसके तौर तरीके कौन से हैं तो सबसे पहले हम देखिए तो आपको सीजेटी अवेल करना है तो सीजेटी का सबसे पहले एड़़स्मेंट होगा सब्सक्राइब अगर उसमें कुछ बाकी रहा तो वो एड़स्ट होगा आई जीस्टी के साथ तो यह पहला ही हम है अगर आपको सब्सक्राइब करना है किसी दूसरे टैक से तो सबसे पहले अजस्मेंट होगा सब्सक्राइब करना है तो आई जीस्टी का सबसे पहले अजस्मेंट होगा एगेंस्ट आई जीस्टी जो बचा रहेगा वो होगा तो तीन नियम है अजस्मेंट के यही बेसिस पे सिस्टेम आपका रिटन जनरेट करेंगी इसी बेस पे सिस्टेम आपका इंपूट टैक्स क्रेडिट जो है कैकुलेट करेंगी सबसे पहले लॉक आफ होगा एगेंस्ट क्रेडिट या इंपूट जो भी आपने अवेल किया है और जो बचा रहेगा वो पहले सेंटर के अगेंस्ट नॉक आफ होगा आगे बढ़ते हैं इसके आगे करें कि अगर हम यह सेशन में देखें तो हमने क्या गया देगा कि हमने देखा कि जी एस्ट की रिटान जो इतने तरीके के हैं उनकी फाइलिंग कैसे होती है उनका इन्वाइस मैचिन का जो है बूल क्या है और आगे हमने यह भी देखा कि जो अलग अलग तीन जो इसके आगे हमारा section जो है वो है impact of business मतलब GST का जो है आपके business पे जो है क्या असर है तो कुछ कुछ example से हम आपको इसके बारे में बताएंगे लेकिन थोड़ा ध्यान रखिएगा कि मोटे तौर पे अगर हम देखे जो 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 स्टॉक जिस दिन से लागो होगा समझ लीजे एक अपरेल से लागो होगा तो प्रोविशनल क्रेडिट का यह हुआ कि एक अपरेल से पहले तक का आपके पास जो जो स्टॉक है वेदर डिज्रम अडियरियल वेदर जिस जुश्च कोई ग्राइद में फीनिष्ट में गीडियो वेदर इस मेंरिन एक प्रॉसर्ट यह पीड़ेंग झीज इस demographic के क्या इस्टी उसका जो है आपके बिजनेस पे क्या implication होगा वैड जो आपने पे किया है जीस टी जो आप पे करने जा रहे हैं और एक नई चीज जीस टी रिजीम में जो आपके बिजनेस के फर्दर इंस में कि अकाउंटिंग टर्मिनालोजी में एक कहवत है कि फर्दर इंस ऑफ बिजनेस मतलब आपके वैपार के लिए आपके जो खर्चेंज जो एक्सपेंसे जो उसकी ट्रीटमेंट जो है जीस टीमें क्या होगी तो यह पांच विशह हैं जो आपके बिजनेस पे इंपक्ट होंग कंप्लाइंस रेटिंग जो एक नहीं चीज मैंने आपको गडाई इसका क्या महत्वर है यह आपके बिजनेस पे कैसे इपैट करेंगा तो दोस्तों कंप्लाइंस रेटिंग का यह मतलब गगा कि जैसे मैंने आपके लिए रिटर्ण जो रिटर्ण का कैलकूलेशन है जो अगर आपने जमा कर दिया तो आप कंप्लाइंट होगे लेकिन आपने जमा नहीं किया तो आप नौन कंप्लाइंट होगे अगर आपने लगातार जमा नहीं किया तो आप लगातार नौन कंप्लाइंट होगे और उस पे गवर्मेंट जो है सरकार जो है आपको एक किसी को पता ही दिन चयों पर्सनल इंकम टैक्स जैसे बह 메्ले को चुछ तो वह जो सीपी सी रिवह सरकार का वह डिपार्टमेंट जो पर्सनल सेसी का जो है इंकम टैक्स का मुएला करकी है उस डिपाटमेंट ने प्रिंट फेजा दूस्तों है बड़ा अच्छा लगा कि भारत के नादरित होने के नादिक एक सर्टिफिक चैनल मिला सरकार से टी आपक य। आपने कर भरावी और उसके लिए सरकार के तीन तरीके से इस एक ब्रॉंज है एक सिल्वर है और एक प्लाटिनम तौ região छोई कि आपको से टाइक्स लैप में है उसके बेसिस पर सर्कार में आपको जो है सिर्टिमेशन दिया होते हैं कंपनी दो तर्फ़ा दे आज मेरे 4-3 सुधर है डेपार्टमेंट से मेरे को एक SMS मिलता है कि पिछले तीन मेहने में आपके कंपनी ने आपके खाते में इतना जमा किया है कि यह सारी चीज़े पहले नहीं तो जीस्टी के पोटल पे आपके फर्म के नाम की एक रेटिंग कि जितनी अच्छी रेटिंग आपकी उतने ज्यादा सप्लायर और कस्टमर आपके साथ दील करेगे अगर आप नॉन कंप्लाइट हो तो आपकी रेटिंग कम होगी कम से कम लोग आपके साथ वियवार करना चाहेंगे तो यह आपके कंट्रोल में है कि आप अपनी compliance कैसे manage करोगे जितनी smartly जितने professionally और जितना technology का इस्तमाद करके आप अपना compliance manage करोगे उतनी अच्छी आपकी rating होगी ध्यान रखना rating के मामले में मैंने तीन चीज़े बताई थी करेक्टनेस मतलब संपूर्ण तरिके से सही रिटर्न दूसरी बाद टाइम समय पर रिटर्न बरना और तीसरी बाद complete रिटर्न आपकी complete होनी चाहिए आधा अधूरा रिटर्न आप नहीं बर सकते हो अगर सरकार आपको बोल रही है कि 6130 में बरना है आप सोचो कि नहीं नहीं चलेगा आपकी रिटिंग कम हो जाएंगे तो नॉन कंप्लाइंस एक बहुत जो है इंपॉर्टेंट इंपक्ट है आपके बिजनस में आगे बढ़ते हैं और देखते की रिजिस्ट्रेशन आपका जो है अगर आप लगातार जो है नॉन कंप्लाइंट रहेंगे तो आपकी आगे चलते हैं यह विशह है जो शायद हमसे ज्यादा चार्डड अकॉंटेट कम्यूनिटी राजीटी बैठे यहाँ पे उनके नॉलेज में शायद यह जो है उनके डोमेन में है उनके एक्सपर्टीज में जो है यह टॉपिक है लेकिन थोड़ा सा मैं बगत जाहिर अगर आप कुछ खर्चा करें और अगर उस खर्चा करने में जो आपके सर्विस प्रवाइडर का बिल आ रहा है अगर वो एक GST compliant will है अगर वो एक GST compliant will है देन फॉर फॉर्दरेंस ऑफ बिजनेस अपका जो एक्सपेंडीचर है उस पे आप जीस्टी का इंपूट टैक्स क्रिडिट ले सकते हो अगें कर सकते हो अभी आप एक चीज सोचो कि आप इसे बहुत लोग है जो मैनुपैक्टरेंस आपके डाउंस्ट्रीम सप्लायर से कि दिस्ट्रीड़ mall 200 का जो नेट मार्ची नशाओ आज तर नहीं आव ईशले साठ साल में येल इसने कम मार्चीशन पे जो है फिल्यवर है अपने कमाई के जितना उसका स्काल रॉटेट हरता है महीने में साल में अवाटर में उतनी ज्यादा उसकी कमाई की है लेकिन सर, distribution पे खर्चे भी बहुत है, गाड़ी लगाना पड़ता है, लड़के लगाने करते हैं, पेट्रॉल का खर्चा है, खाने पीने का खर्चा है, ट्राइवल का खर्चा है, डैमेज का खर्चा है, इंशॉरंस का खर्चा है, फायर एंड थ्रिफ्ट का खर्चा है, वे GST का input tax credit claim कर सकता है तो आपका distributor और उसकी profitability जो है कहीं बहतर हो जाएगी, उसकी cash flow जो है बहुत बहतर हो जाएगी, तो ये आपके interest में कि आप अपने distributor और अपने resellers को जाके ये बात बदाए कि वो GST compliant हो, क्योंकि तब वो फाइदे में आएगी, आगे बढ़ते हैं ये बात मैंने पहले भी शेड़ी कि ITC on closing stock, बहुत सरे हमारे दोस्तिया पर मौझूद है तो दियानाजली शहर में बहुत हमारे manufacturing city है तो आप में से बहुत लोग जो है जाओंगा कि आपको उसी stock पे input tax credit मिलेगा, जिसकी आपने accounting करी हो with proof of supply in the last 12 months, पिछले 12 महिने में, जितनी भी आपकी stock invert हुई है, जिसके लिए आपके पास invoices मौझूद है, purchase invoices, सिर्फ उसी पे जो है, ये input tax credit आपको जो है मिलेगा, तो दोस्तों तयारी GST की क्या है? तयारी ये है कि stock पे नजर रखे, stock के aging पे नजर रखे, वो चंद report निकाले जो आपके slow moving inventory को identify कर सके, वो report पे जरूर बहुत फरमाएं, जो stock जो है, आपका damage पढ़ा है, unsold पढ़ा है, पुराना stock है, लेते आयो, चलते आयो, कौन से गुड़ाओं में पढ़ा है, आपको व आपके लिए बहुत important है, आगे बढ़ते हैं, तो हम कहरें कि, दोस्तो, implication मोटे तार पे क्या है, कि आपका business change कैसे होगा, चेंज इस तरीके से होगा, कि सर रेटिंग देखके, आपके supplier customer के पास भी जो है, एक choice होजाएगी, उनके सामने भी जो है, सरकार जो है, एक choice प्रोवाइट करेगी, कि भई ये four star business है, ये two star business है, अब choice आपकी है, आपको किसके साथ जो है, वैपार करना है, It is as simple as that, sir, to compliant होईए, technology को अपना ये, अपने business processes को update कीजिए, automate कीजिए, और बहुत important बार, accounting standards को implement कीजिए, accounting standards, single entry का जमाना गया, बिल्टी का जमाना गया, Transporter को बगएर invoice का माल देने का जमाना गया, अभी हर chain को input tax credit के बगएर, पूरा chain आपका जो है, uncompetitive हो जाएगा, अगर आपका बगद वाला वैपारी, 18% का input tax trade अगेल कर रहे हो, आपकी pricing, आपकी costing सफर करेगी, तो ये तौर तरीके हमको बदलने होगे, आगे चलते हैं, तो ये हमने सिखा कि business पे आपका क्या impact है, काफी सारे 5-6 points ने बदाए, सारे points हमने जो है detail में नहीं देखा, लेकिन input tax on, tax credit on expenses, और rating वाली बात जो है, उसके हमने थोड़ा सा time spent किया, ये हमारा last section है कि as a business man, वयापारी होने के राख, हमको क्या करना चाहिए, GST के लिए तैयार होने के लिए, तो हमारे points इसमें क्या है, सबसे पहनी बात कि obviously आपको compliant होना है, उसके बात कि आपको, जो compliant आपके suppliers और आपके customers जो है, आपको उनको भी encourage करना पढ़ेगा, to become compliant, और इसमें education बहुत important है, अगर आप manufacturer है और आपके 60 vendor है और 600 supplier है, तुरन्त उनको प्लाइए, उनसे बात कीजिए, उनको कानून समझाईए, दोस्तों ये एक इतना बड़ा change है, ये इतना बड़ा change है, कि हमने वैट के टाइम पे भी, जो है कई जो है वक्ता यहां पर बोलखे गए कि टैली जो है वैट के टाइम पे भी जो है वैपारियों को हमने बहुत हिल्म किया लेकिन हम दावे के साथ आपको कह सकते हैं कि सर छोटे वैपारी मद्दम भर के जो वैपारी है हमारे देश के, अगर उनको हमने जाके जेस्टी के काणून के बारे में सही विस्ति जानतार ही अगर हमने नहीं गया तो उनका बिजनेस बंद जाएगा सर लेयर बिजनेस विल कम तो अ स्टैट सिफ इस बात को हमें समझना जो है बहुत इंपोर्ट है आगे बढ़ते हैं तो आज हमको क्या करना चाहिए कि अगर हमको जेस्टी में जो है ट्रांजिशन करना है तो सबसे पहले हमें बुक्स अपाउंट और जो रिटर्न फाइल कर रहे हैं उसकी एक्यूरेसी जो है हमको बेट करने पड़ेगी इसके आगे कि हमारे जो टैक्स क्रेडिट से उसकी डिटेल्स जो है हमारे स्टॉक अग्सिस यह लास्ट पॉइंट को थोड़ा सब आप नूटिस करें कि जी एस्टी इसर ट्रांजैक्शन लिविट टैक्स यह समझना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है यह कंसॉलिडेटेट टैक्स नहीं है आज हमारी छोटे वैपारी अगर उनकी टर्नोर 20 लाग है तो टैक् इतना बना है जब आख एक इन्वाइस लेवल कंप्लाइंस सिस्टेम की तरफ आप जा रहे हैं तो यह समझना हमारे लिए बहुत इंपोडेंट है कि हमारी इन्वाइस की एकुरिसी जो है आज से बहुत अधिक जो है होनी चीए और बेहतर होनी चीए आज हमारी वैपार का क्या नियम है सप्विश हम्कों इन वरज आ जाता है दॢराज में जाता है उंजार्ट है इन वाइस की एंटीर होती है इनवाइस की एंटर्वी होता है और इसकी पेच Igam कि सप्लायर को फोन करता है तीन बार चार बार उसके बाद एक चेक बनता है या तो चेक जो है सप्लायर को जाता है सर मैं दावे के साथ आपको कह सकता हूं यह हमको तरीका बदलना पड़ेगा वी हब टुशिफ्ट वी अप्लोड शिस्टेम आपको इन्वाइस को रियर टाइम में प्रॉसेस करना पड़ेगा क्यों क्योंकि आपका सप्लायर इन्वाइस रेस करते ही जो है उसको अप्लोड कर रहा है जिस्टेम के सिस्टेम में तो अगर आप उसको फाइल या दराज में डाल के बैड़े जाएंगे साथ दिन के लिए तो काम नहीं चलेगा आपका इंपूट टैस्ट जो है आप अब देटा का जो इंट्रेक्शन होगा जिस्टेम के साथ यह समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है तो मेरा दोस्तों मेरे क्याल से भूम सभी को बहुत जवर्दस लगी है टॉपिक बहुत बड़ा है और जैसे मैंने कहा बहुत बहुत ही चर्चित टॉपिक है आज की तारि देखु कि we have an app which is called Tally for JST इसको Android या Apple iStore से ज़रू डाउन्रोड दरे फ्री आप है इस app में आपको तो अलग अलग चीजों की जानतारी मिलेगी अगर आपको JST के बारे में पढ़ना है तो हम regularly blogs के जरिए लोगों को educate करने की कोशिश लगे और वही ब्लॉग जो है JST के app म आपको दिखेगा और एक बहुत important चीज़ आपको यह दिखेगी कि उसमें calendar calendar में कोई भी तारीक अगर आप क्लिक करेंगे तो पंजाब के कोई ना कोई शहर में टैली किसी ना किसी ऐसे association के साथ जुड़े भी है जाते हम कोई ना कोई इवेंट कर रहें तो जरूर आप उस अगरे और आपके पार्टेसिपेट करें थांक यू वेरे मुट शुक्रिया आपका कि आपने अटेंड किया कोई विजातकारी चीए प्लीज बोटने करेंड़ेंगे कि कि